मूदी जब अमरीका जाता है तो उसको हाथों हाथ लिया जाता है मूदी जब आस्ट्रेलिया जाता है तो जुआर्दी बॉस कहकर बुलाया जाता है मूदी जब किसी भी दूसरे कंट्री में जाता है तो वहाँ पर उसको सारा आखों में बिठाया जाता है कि यह वाली वीडियो शामने आई तो मैंने का प्रीजिया इस जेस्चर को बहुत एप्रिशेट किया रहे है सोचल मेडिया पर कोई इंसान का बच्चा ऐसे एप्रिशेट करेगा अच्छा देखें आप का फियर से से आपको इबता रहे है कि नरेंदर मुदी एक बहुत ही प स्ट्रक्चर है वो काफी हाथ तक अपना एक रखते हैं दुनिया से लग तो अपनी पहचान कुलिशली और सोचली उन्होंने कभी नहीं छोड़ी तो पायन हुंट शी मान गए हो तुशी मान गए हो वजीर आजम बुदी बहुत पॉपुलर है और अगली टर्म में जो हु इन यहां गैडिया नाम आते ही चेंज हो जाती है इंडिया नाम आते ही गेंचेंज बए जो हो कर वो सफाई कर तो अफर नहीं बाते हैं इस वह कहते है ना राखिजिए को आगे जाने की जा पीछ जाने के एक आपको लगता आ मोधिवाल गुलोबल लीड़ है क्या सकते है इसके लावा पूरी दुनिया में उनकी से है, हर कोई उनकी बात सुनता है, उनकी बात कोई रिजेक्ट ने करता मूदी जब अमरीका जाता है तो उसको हाथों हाथ लिया जाता है मूदी जब ऑस्ट्रेलिया जाता है तो जुआर्दी बॉस कहकर बुलाया जाता है मूदी जब किसी भी दूसरे कंट्री में जाता है तो वहां पर उसको सारा आँखों में बिठाया जाता है अफरीका से लेकर तो इंग्लेंड तक यूगे तक और अमरीका तक उसके तरह आने बज़ रहे हैं तो आप कैसे उसको जो है वह डिनाइ करें गेट कैसे किस तरीके से करें अच्छा फिर यह कि अपनी नेक्स टर्म में अगर वह थर्ड लाज़ अगर तो फिर देखें एक तो होता है कि आप धिटाई के बहुत सबसे ज़्यादा बादी वाले मुल्क को चलाना असान तो नहीं कारणा जो सरी बातें आप और करते हैं तो कोई भी कंट्री ऐसा नहीं होता कि बगार प्रोब्लम के शशी धरूर सा फर्मा रहे हैं, मुदी इस लाजर देन लाइफ, इस अनल बिलीवेबर, प्राइम मिनिस्टर मुदी खुद मंदिर में जाकर सफाई कर रहे हैं पेगाम देरे कि हमारा मुलक है, यहां के इंस्टिट्यूट्स को, इस मुलक को साफ रखना हमारा काम है, चाहे वो किसी भी ओधे पर हो, चाहे कोई कितना ही बड़े ओधे पर क्यों ना हो, चाहे कोई भारत का सिटेजन हो, या कोई प्राइम मिनिस्टर हो, या कोई प्रैजिडेंट ओहर, किसी का ये फर्स बनता है, कि वो अपनी कंट्री को साफ रखे, वहां के इदारों को वहां की ब बड़ा बंदा किसी ओधे पर क्यों ना बैट जाए वो भी उतना ही जिम्मेदार अपने मुलके लिए तो खुद प्राइम मिनेस्टर होकर वो सफाई कर रहे हैं क्या गहना चाहेंगे कि जिस तरीके से भारत के प्राइम मिनेस्टर ने खुद बाहिर निकले हैं तो ये एक एड़िटाइजिंग हो जाती है ये एक सबक ही हो जाता है कि आपका जो लीडर है वो खुद डाउन टू दा अर्थ है वो खुद जाकर जो है वो सफाई को प्रोमोट करें तो क्या लगता है अगर यहां पर भी कोई ऐसी मिसाल दी जाए तो अवाम का दिमाग दरूस्त हो सकता है या नहीं मैंने पहले भी बताया कि वो अमली मुझारा करके दिखाता है जैसे अगर आप को याद हो इससे पिछली हकूमत में गालबन ट्री लगाए बिलियन ट्री की जो है ना मोहिम चलाई गी थी तो लगाए भी गए थे काफी ज्यादा लेकिन हमारी जो है ना जब नहीं हकूमत आती है तो उनका ख्याल रखना बंद की अदिया जाता है और फिर वो जो है ना वो बले ट्री भी ना उनको पानी दिया जाता है ना कुछ ना कुछ तो फिर वो खतम हो जाते हैं क्योंकि शुरुआत के दिनों में उन पे कुछ ना कुछ आपको इन्वेस्ट करना पड़ता फिर जाकर वो एक द्रक्त बनता है उसके बार तो कुदरत उसको संभाल लेती है लेकिन स्टार्ट में तो करना पड़ता है ना अच्छा वो मंदर में जाकर उन्होंने जो है वो सफाई की है खुद जाकर अगर हम यहां पर अपनी अबादत गाहों की बात करते हैं या इंस सब्सक्त बेलकुल नहीं है तो यह कोई बढ़ देता है तो यह कोई एक व्यक्ति उसको उनको ब्रैंड भॉल रहा है और पुरी दुनिया उनको अपने उनके अच्छा और बेहतर से बहतर करनी की कोशिच में लगी है तो फुरी इस नौतर सर्दी वोड़त के मुदी जी ज और फ्राइडे के दिन जिस हिसाब से कल के ही दिन में नभी मुंबई महाराष्ट्र में इस कंट्री का सबसे बड़ा ब्रिज सबसे बड़ा ब्रिज बना है जिसकी बारा सो बारा हजार साथ सो करोड लागत पड़ी है और उसका नाम अटल सेतु जी रखा गया है तो मुझे बहुत खुशी है क्योंकि अटल बिहारी वाजपाई जी एक सहतेकार थे एक पोएट थे और साथ साथ हमारे देश के पूर्वुकर्धान मंत्री थे और अटल बिहारी वाजपाई जी वो ब्यत्ति है जिन्होंने बाते उठा दी थी संसत के अंदर 370 अप्रोगेशन की जि इनतलाग बीन्हें जिन्होंने बाते हुथाई थी महिलाओं के fundamental rights की तो रभभ मंधर की जब इतिहास खोला जाएगा ना अनम और जब मैं उनकी पंतिया बोलना स्टार्ट कर दूँ तो मुझे लगता है कि मैं रो पडूदी है लेकिन वहा इतसाब हो ही कर सकता है घिसका ख आपको लेगसी का शौक ही नहीं, आपको पते नहीं लेगसी चीज के होती है, आपको करदार साजी छोड़नी है, भारत में आज भी करदार बनाए जा रहे है, भारत में आज भी लेगसी का दुनिया को शौक होता है, दुनिया को आज भी शौक है कि दुनिया में हम क्या की बात कह रहे हैं, लेगेसी बात कह रहे हैं, कल देखें ना, गुजरात के अंदर उन्होंने वाइबरन्ट गुजरात समिट किया है, 2003 में उसकी बुनियाद रखी थी, समिट की, उसको बीश साल हो गए है, कल वो MBZ को बुलाया था, मुजंबीक के सदर को बुलाया था, चेक रपबलिक के वजीरियाजम को बुलाया हुआ था और वो कह रहे हैं कि हम कॉंट्रीब्यूट एक, तार सब इंडिया के अंदर स्टेट्स के अंदर जैलिसी है गुजरात कहते हैं जी, मैं आठ पर्सेंट इंडिया की जीडीबी में कॉंट्रीब्यूट करूफ, लास्टेट कहती है, यह हमारी स्टेट्स के अंदर सूपों के अंदर वो जैलिसी नहीं है, सारे स्मगलिंगे चे इन्वाल्व हैं, सारे पैसा लेके बाहर जाने में इन्व